नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। आईटीबीपी यानी कि Indo Tibetan border police force के द्वारा कांस्टेबल ड्राइवर की पोस्ट का NOTIFICATION निकाला गया है। इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम ड्राइवर की पोस्ट का डिटेल पोस्टमार्टम पोस्टमार्टम कर देंगे। जो भी NOTIFICATION के अंदर इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी आई है, आ, क्या इसका एग्जाम पैटर्न रह सकता है, सिलेक्शन प्रोसेसर क्या रह सकता है, सारी इंपॉर्टेंट डिटेल हम इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। तो अगर आप ड्राइवर की पोस्ट की वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हैं या फिर इसकी तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए लिए रहने वाली है। कंप्लीट वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको सारी जानकारी इस वीडियो के बारे में हो सकती है, सारी जानकारी इस पोस्ट के बारे में आपको हो सकती है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रह जाता है, कोई आपकी क्वेरी रह जाती है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम को सोल्व कर दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, यहाँ से हम शुरुआत करेंगे इसकी। यहाँ पे देख लेना, Indo Tibetan border police force के द्वारा ये NOTIFICATION निकाला गया है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर ये आता मैं है आता है। Recruitment for the post of constable driver 2024 की यहाँ पे पोस्ट निकाली गई है। उसके बाद हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। Online application are invited from eligible male Indian citizen subject of Nepal Bhutan for filling up vacancy constable driver general central service group C की ये पोस्ट आती है। Non gazetted non gazetted non ministerial temporary basis like to be permanent in ITBPF. Selected candidate will be liable service anywhere in India aboard appointment candidate ये बताया गया है। इसके बाद कहा गया है जो आप भरना चाहते हैं application from time to time, application from candidate will be accepted through online mode. आपको इसका ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा। Online applications mode will be opened आठ दस दो हज़ार चौबीस से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और जो इसकी लास्ट डेट रखी गई है यहाँ पे देख लेना, क्लोजिंग लास्ट डेट भी बताई गई छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस। तो आठ अक्टूबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि आठ अक्टूबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट रखी गई वो छः नवंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है। समय से आप अपना फॉर्म फिलअप करके इसकी तैयारी में लग जाइएगा। उसके बाद हम आगे चलते हैं तो यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट बताई गई है। यहाँ पे देख लेना, नंबर ऑफ पोस्ट में कहा गया है the detail of vacancy as per post based roster. यहाँ पे कहा गया कांस्टेबल ड्राइवर की पोस्ट है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो 545 पोस्ट निकाली गई है। मेल ओनली मेल के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जनरल के लिए 209, एससी के लिए 77, एसटी के लिए 40, ओबीसी के लिए 164, 55 ईडब्ल्यूएस के लिए। और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 545 निकाली गई है। ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के थ्रू जो है आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। उसके बाद हम आगे चलें तो यहाँ पे कहा गया है सेकंड पॉइंट पे ten percent of vacancy are reserve for ex serviceman. तो ये 545 में से 10% जो है एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे रिजर्व की गई है वैकेंसी को, तो ये आप ध्यान रखना है। पे स्केल की बात कर लेते हैं। यहाँ पे पे स्केल में क्या कहा गया है, लेवल थ्री की ये नौकरी रहने वाली है। इक्कीस हज़ार सात सौ लेके उनतीस उनहत्तर हज़ार सौ रुपये आपको इसके अंदर जो है सैलरी मिलने वाली है। अदर अलाउंस भी इसके अंदर मिलेंगे आपको, अदर अलाउंस भी मिलेंगे इसके अंदर, जैसे कि डीए मिलेगा आपको, राशन मनी मिलेगी इसके अंदर, स्पेशल कॉन्स्पेटरी मिलेगा, अलाउंस मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देख लेना एचआरए मिलेगा, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा, काफ़ी सारे अलाउंस जो हैं वो आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं। तो काफ़ी सारी अच्छी इसके अंदर जो है अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे देख लेना, पोस्ट है कांस्टेबल ड्राइवर की, एज आपकी होनी चाहिए 21 से 27 साल के बीच में। अगर आपकी एज है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे आपको कहा गया है मैट्रिकुलेशन या फिर 10वीं पास आप क्लास, मतलब 10th क्लास आप पास होनी चाहिए तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद must possess valid heavy vehicle driving licence, तो आपके पास जो है डीएल होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, वो भी हैवी व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होनी चाहिए। कट ऑफ डेट की बात करें तो एज रिलैक्सेशन यहाँ पे देख लेना, क्रूशियल डेट डिटर्मिनेशन एज की बात की गई है, जो छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपकी एज की काउंटिंग की जाएगी, मतलब इस डेट से पहले की जो है आपकी डेट होनी चाहिए। Candidate should not have earlier than सात ग्यारह उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए और नोट लेटर देन छः ग्यारह दो हज़ार तीन, तो छः ग्यारह दो हज़ार तीन के बाद का जन्म जन्म नहीं होना चाहिए आपका। इन दोनों के बीच की डेट का अगर आपका जन्म है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे। ये सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है, एससी जो S C S T O B C वाले होते हैं उनका सर्टिफिकेट कौन सा चाहिए या कब तक का बनवाना है, ये यहाँ पे डिटेल से दिए गए हैं। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना, अगर अदरवाइज मैं इनका एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर डिटेल बता दूंगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट और किन किन को मेंशन किया जाएगा S C S T O B C के अंदर। उसके बाद यहाँ पे एज रिलैक्सेशन वैसे ही मिलता है, एस सी एस टी को पाँच साल मिलता है, ओ बी सी को यहाँ पे तीन साल मिलता है, एक्स सर्विसमैन को भी तीन साल मिलता है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन ओबीसी, यहाँ पे एक्स सर्विसमैन जो अनरिजर्व जनरल के आते हैं उनको तीन साल का, एक्स सर्विसमैन जो ओबीसी एनसीएल के आते हैं उनको छः साल का, और एक्स सर्विसमैन जो एससी एसटी के अंदर आते हैं उनको आठ साल का यहाँ पे जो है रिलैक्सेशन मिलता है। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे और देख लेते हैं इकोनॉमिक सेक्शन, ये भी नहीं है। ये फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट देख लेना भाई, पीएसटी आपसे जो क्या कुछ करवाया जाएगा, तो यहाँ पे देख लेना other state all other states and union territory except categories mention below. तो यहाँ पे देख लेना जो all other states and union territory के होंगे 170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, अनएक्सेप्टेड जो चेस्ट है बिना फुलाए 80 और फुलाने के बाद पिचासी होनी चाहिए। तो यहाँ पे ये जो कहा गया all candidates falling in the categories of Garhwalis, Kumaonis, Gorkhas, Dogras, Marathas candidates belonging to the state of Assam, Himachal Pradesh, Kasam, Kashmir region union territory. तो इन बच्चों के लिए यहाँ पे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए, बिना फुलाए छाती होनी चाहिए अठहत्तर और फुलाने के बाद तिरासी होनी चाहिए। यहाँ पे कहा गया all candidate hailing from north east north eastern region के जो भी बच्चे होते हैं उनकी हाइट मिनिमम यहाँ पे एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए, बिना फुलाए चेस्ट सतहत्तर और फुलाने के बाद जो चेस्ट है वो एटी टू होनी चाहिए। तो ऐसे ही यहाँ पे आगे भी दी गई है, इनको भी आप देख लेना अच्छे से, यहाँ पे रीड कर लेना। उसके बाद हम आगे चलते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड में यहाँ पे आई साइट दिया गया है, ये आई साइट वाले जिनके बच्चों चश्मा चढ़ता है वो यहाँ पे देख लेना। हाउ टू अप्लाई कैसे करना है, तो ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी वेबसाइट के ऊपर जाकर आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। उसके बाद हम आगे आ जाते हैं और देख लेते हैं।
फीस की बात करें तो फीस आपकी कितनी लगने वाली है, तो यहाँ पे देख लेना application fees mode of payment. तो यहाँ पे कहा गया candidate belongs to general OBC and EWS category applying for the recruitment will have to pay hundred rupees hundred only as application fees through online payments gateway system. तो ये बताया गया जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के यहाँ पे हंड्रेड रुपये आपको देने पड़ेंगे और ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के थ्रू आपको ऑनलाइन पेमेंट भी कटवानी है और फीस भी कटवानी है, मतलब ऑनलाइन ही जो है आपको इसकी पेमेंट करनी पड़ेगी। उसके बाद हम आगे आ जाते हैं और देख लेते हैं ये क्रूशियल डेट एक बार और आप देख लेना, आठ अक्टूबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट डेट यहाँ पे छः, छः नवंबर रखी गई है। समय से आप अपना फॉर्म फिलअप कर लेना। सिलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं किस किस कैटेगरी में कितने प्रोसेस में ये जो है आपका सिलेक्शन होने वाला है, तो यहाँ पे देख लेना। फेस वन, फेस वन में आपसे क्या कुछ करवाया जाएगा, तो यहाँ पे देख, सीधा हम फेस वन पे चलते हैं। तो आइए फेस वन को देख लेते हैं क्या कुछ करवाया जाएगा। फेस वन में जो है आपका physical efficient physical efficiency test होने वाला है, तो यहाँ पे देख लेना फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी कि पीईटी आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसके अंदर आपको एक पॉइंट छः किलोमीटर की रनिंग करनी होगी साढ़े सात मिनट में। उसके बाद ग्यारह फीट की लॉन्ग जंप लगानी होगी, तीन चांस आपको दिए जाएंगे। साढ़े तीन फीट का आपको हाई जंप लगाया जाएगा, जो कि आपको तीन चांस यहाँ पे दिए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे कहा गया no marks will be awarded for the test, PET shall be qualifying nature. तो ये जो आपका पीईटी होगा ये ओनली आपका क्वालिफाइंग होगा, इसके आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। जो आपकी मेरिट बनेगी इस, इस इसमें कोई नंबर नहीं मिलेंगे, जो मेरिट मिलेगी वो आपके रिटर्न एग्जामिनेशन और आगे देखते हैं क्या कुछ दिया गया है उसके हिसाब से बनेगी। पीईटी जो बच्चे क्वालिफाई कर देंगे, क्वालिफाई कर जाएंगे, फिर उन बच्चों को पीएसटी देना पड़ेगा, यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट देना पड़ेगा। और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपसे क्या कुछ करवाया जाएगा, तो यहाँ पे आपकी नाप तुलाई होगी, चेस्ट वगैरह हाइट वगैरह जो है वो सब यहाँ पे आपका लिया जाने वाला है, ऊपर हम देख चुके हैं। उसके बाद फेज सेकंड आपका क्या कुछ कंडक्ट करवाया जाएगा, तो फेज सेकंड को यहाँ पे देख लेते हैं। जो बच्चा पीईटी पीएसटी दोनों को क्वालिफाई कर लेगा उन उस बच्चों को फेज सेकंड के लिए बुलाया जाएगा। फेज सेकंड में आपका रिटन एग्जामिनेशन लिया जाएगा, यहाँ पे देख लेना रिटन एग्जामिनेशन जो है आपका लिया जाएगा यहाँ पे। तो फेज सेकंड के अंदर आपका रिटन एग्जामिनेशन लिया जाएगा। रिटन एग्जामिनेशन में क्या कुछ लिया जाएगा, candidate who qualify physical standard test will be required undergo written examination. Admit card to candidates will issued online, mention date and uh, venue written examination candidate have download uh, admit card. ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के ऊपर जो है आपका एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा। रिटन एग्जामिनेशन में क्या कुछ पूछा जाएगा, objective type multiple choice question आपसे पूछे जाएंगे, यानी कि एमसीक्यू आपसे पेपर लिया जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। However pattern of written test OMR based computer based test will be at the decision of ITBP। तो ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी आपका एग्जाम हो सकता है, डिसाइड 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 जो है डिसीजन जो है वो आईटीबीपी लेगा। Pattern of question paper written examination will under नीचे दिया गया है, देख लेते हैं इसको भी। तो ये आपका पैटर्न रहेगा एग्जामिनेशन का। जनरल नॉलेज आपसे पूछी जाएगी, बाईलैंग्वेज क्वेश्चन हो गए हिंदी इंग्लिश में, जनरल नॉलेज यानी जीके जीएस दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दस मार्क्स के रहेंगे। जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश आपसे पूछी जाएगी, बीस क्वेश्चन रहेंगे बीस मार्क्स के।
मैथ आपसे पूछा जाएगा दस क्वेश्चन दस मार्क्स के, और trade motor transport related theory bilingual. तो ये आपसे जो ड्राइवर की पोस्ट का एग्जाम है तो ड्राइवर से रिलेटेड आपसे साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि साठ मार्क्स के रहेंगे। और टोटल क्वेश्चन की बात करें तो हंड्रेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे जो कि हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे। यहाँ पे दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। उसके बाद हम आगे चलें तो आगे यहाँ पे कहा गया है question question for written examination of the post of constable driver tenth. दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो टेंथ लेवल के पूछे जाएंगे। मिनिमम कट ऑफ भी यहाँ पे रखी गई है। General E W S ex serviceman जो कैटेगरी के बच्चे होंगे उनको थर्टी फाइव प्रतिशत मिनिमम जो मार्क्स है वो लेना अनिवार्य है। और एस सी एस टी के जो बच्चे हैं, ओ बी सी वाले जो बच्चे हैं, उनको तैंतीस प्रतिशत जो है मार्क्स लेना मिनिमम लेना अनिवार्य है। उसके बाद फेज़ थर्ड होगा, मतलब हमने देख लिया फेज़ फर्स्ट में जो है आपका पीईटी पीएसटी कंडक्ट करवाया जाएगा, फेज़ सेकंड में आपका रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया करवाया जाएगा, और फेज़ थर्ड में जो है वो आपका क्या कंडक्ट करवाया जाएगा, फेज़ थर्ड में आपका verification of original documents verification यानी कि डीवी जो है आपका वो फेज़ थर्ड के अंदर कंडक्ट करवाया जाएगा। ये ये सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ये ये जो है डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिएंगे। Education certificate, date of birth certificate, tenth की मार्कशीट चाहिएगी, वैलिड हैवी ड्राइविंग लाइसेंस आपको चाहिएगा, professional experience certificate if any अगर आपके पास है तो, शेड्यूल कास्ट, ये सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय चाहिएंगे। उसके बाद प्रैक्टिकल टेस्ट भी होने वाला है आपका, तो यहाँ पे देख लेना प्रैक्टिकल स्किल टेस्ट आपका लिया जाएगा और ये इसके मार्क्स मिलेंगे आपको। यहाँ पे देख लेना all checks before engine starting and knowledge about vehicle sensor and signal rear view adjusting, इसके पाँच मार्क्स हैं। तो ये यहाँ पे सारे देख लेना पाँच पाँच मार्क्स के जो हैं ये टॉपिक्स दिए गए हैं। ये टोटल पचास मार्क्स का रहने वाला है, तो यहाँ पे देख लेना ये पचास मार्क्स का आपसे लिया जाएगा। उसके बाद हम बात करें तो आगे क्या कुछ कहा गया है, फेज़ फोर्थ में आपसे क्या कुछ करवाया जाएगा, तो फेज़ फोर्थ में आपसे फेज़ फोर्थ में आपसे जो है डीवी माफ़ कीजिएगा मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन जो है आपका फेज़ फोर्थ में रहने वाला है। उसके बाद रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और आगे चले तो जनरल इंस्ट्रक्शन, तो इतनी सारी स्टेजेस आपके होने वाली है। फेस इसके अंदर फोर्थ होने वाले हैं, चार फेसों में ये जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। ये जनरल इंस्ट्रक्शन है, कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, वीडियो लंबा करने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ये बेसिक्स इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा जानकारी भी नहीं दी गई है, इसीलिए मैं जल्दी जल्दी से यहाँ पे चल रहा हूँ। और ये NOTIFICATION भी यहाँ पे ओवर हो चुका है, ये फॉर्म वगैरह आ गए हैं जो आपको जो कास्ट सर्टिफिकेट और E W S, S C, S T, O B C वाले जो है ना, ये एक सर्टिफिकेट यही आपको डाउनलोड करके फिल करके अपलोड करने होंगे। तो ये यहाँ से आप डाउनलोड करके भर के और कर लेना। तो अब ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जो बच्चे ड्राइविंग ड्राइवर की पोस्ट का वेट करते रहते हैं उन बच्चों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको बता भी देता हूँ, जो है आईटीबीपी के द्वारा, यहाँ पे लिख देता हूँ आईटीबीपी बीपी के द्वारा है ड्राइवर की पोस्ट का वेके NOTIFICATION निकाला गया है, आउट हो चुका है। और इसके जो पोस्ट है वो भी काफ़ी अच्छी नंबर ऑफ पोस्ट निकाली गई है। तो यहाँ पे देख लेना 545 पदों पर यह भर्ती का NOTIFICATION निकाला गया है। काफ़ी काफ़ी अच्छी नंबर ऑफ पोस्ट है। सारी इंपॉर्टेंट जानकारी मैंने आपको बता दी है। कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन बटन को टैप कर लेना ताकि समय पर आपको सारी NOTIFICATION मिलते रहे। साथ में हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सारी इंपॉर्टेंट जानकारी, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सब कुछ हम टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवाते हैं, उसको जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।